ओम शांति, आप सबको स्वागत है आज का 17 जुलाई के ईश्वरीय वरदान में, जहां परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम अपने मेरेपन को, मेरा मेरा आइडिया, मेरी सोच, मेरे तरीके से मैंने जो कहा वो होना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम छोड़ दें ताकि हम हल्के हो जाएं। तो परमात्मा कहते हैं मेरेपन की खोट को समाप्त कर भरपूरता का अनुभव करने वाले संपूर्ण ट्रस्टी भव। अब ट्रस्टी कौन होता है? वो व्यक्ति जो कि किसी चीज़ को संभाल रहा होता है लेकिन उसका वो ओनर नहीं होता है। देखा जाए तो हम सारी की सारी आत्माएं जो ऊपर से आई हैं, ना कुछ लेके आई थी ना कुछ लेके जाएंगी, इस तन की मालिक भी नहीं है। ये तन हमने सिर्फ यहाँ इस धरती से लोन में लिया हुआ है कर्म करने के लिए, और ये धरती भी हमारी नहीं है, परमात्मा को बिलोंग करती है। तो जो भी चीज़ें आपको आसपास दिख रही हैं आपकी आंखों से, जिनकी आवाज़ें आप सुनते हो कानों से, वो आपकी नहीं है, आप किसी चीज़ का ओनर हो ही नहीं। लेकिन जब आपने वो ट्रस्टीपन छोड़ करके मेरापन कर दिया तो भारीपन आ जाता है, और उस भारीपन के कारण इंसान बीमार भी हो जाता है और साथ ही साथ वो इंसान मानसिकता से भी बीमार हो जाता है। देखें परमात्मा कहते क्या हैं, बाबा कहते हैं मेरेपन की खोट को समाप्त कर भरपूरता का अनुभव करने वाले संपूर्ण ट्रस्टी भव। यदि बाप की श्रीमत प्रमाण निमित्त बनकर रहो तो ना मेरी प्रवृत्ति है ना मेरा सेंटर है। अब ये ब्रह्मा कुमारी इसका वरदान है, तो फिर ब्रह्मा कुमारी इसके जो हम बच्चे हैं हमारे लिए है, हम स्टूडेंट्स के लिए है। तो कुछ जो घर में रहते हैं उनके लिए भी ये है, और जो सेंटर पर रहते हैं जैसे दीदियाँ होंगी, सिस्टर्स होंगी, उनके लिए भी ये है। तो बाबा कहते हैं कि प्रवृत्ति में रहते हैं तो ना मेरी प्रवृत्ति है, ना मेरी फैमिली है, और ना ही मेरा सेंटर है, क्योंकि मेरापन नहीं होना चाहिए। मेरापन होगा तो फिर माई वे द हाईवे होगा, और जिस कारण से अकेलापन हो जाता है। तो प्रवृत्ति में हो तो भी ट्रस्टी हो, सेंटर पर हो तो भी बाप के सेंटर है, ना कि मेरे। तो ट्रस्टी मतलब क्या हुआ? ये सारा घर मेरा नहीं, परमात्मा है। परमात्मा के अनुसार मैं इस घर को चलाऊं, इकोनॉमिकली चलाऊं इसको, घर को, और सही तरीके से इसको आगे बढ़ाऊं। और उसी तरीके से अगर सेंटर है तो सेंटर को भी मेरे को सबके सहयोग के साथ चलाना है, ना कि मेरेपन के साथ। फिर परमात्मा कहते हैं इसलिए सदा शिव बाप की भंडारी है, ब्रह्मा बाप का भंडारा है। तो परमात्मा का भंडारा, भोलेनाथ का भंडारा कभी खाली नहीं रहता है, प्रोवाइडेड हम अगर परमपिता परमात्मा जो कि इनोसेंट लॉर्ड कहा जाते हैं, भोलानाथ मतलब इनोसेंट लॉर्ड, जो कि किसी से वैर नहीं करते, किसी को अलग नहीं करते हैं, हर किसी को एक ही दृष्टि से देखते हैं। तो परमात्मा पिता चाहते हैं कि हम भी अपने अंदर गुण भरें, शक्ति भरें, और उन्हीं दृष्टि से, उसी एटीट्यूड से, वृत्ति से और उसी भाव से हर कार्य करें, तो जाकर के कोई कमी नहीं रहेगी। ब्रह्मा बाप का भंडारा है, इस स्मृति से भरपूरता का अनुभव करेंगे।
मेरापन आया तो अगर हमने मेरा मेरा किया, मेरे आइडिया से चलना चाहिए, मेरी सोच से चलना चाहिए, मैंने जो कहा वही राइट है, मेरी बात क्यों नहीं मानी जा रही है, मैंने जो कहा उस चीज़ को अगर अमल किया जाता तो ऐसा होता वैसा होता। अगर मेरापन है तो बाबा कहते हैं मेरापन आया या लाया तो भंडारा व भंडारी में बरकत नहीं होगी। किसी भी कार्य में अगर कोई खोट अर्थात कमी है तो उसका कारण बाप की बजाय मेरेपन की खोट अर्थात अशुद्ध मिक्स है। अशुद्धता मिक्स होना मतलब कि मैंने अपने मन के विचारों को, जो कि ज़्यादातर असुरी विचार चलते हैं, परमात्मा के तो हमेशा पवित्र विचार होते हैं, मैंने अब अपने मन की और बुद्धि के विचारों को इस्तेमाल कर लिया और मिक्स कर दिया, अपने अनुसार करा, मैं करूँगा, मैं दिखा दूंगा, मेरे को पता है, मैं ही राइट हूँ। और यहीं पर परमात्मा कहते हैं कि हम गिरते हैं फिर, और फिर भंडारे क्या होते हैं, खाली होने शुरू होते हैं। तो इस चीज़ को हम कैसे संभालें, कैसे हम खबरदार रहें और क्या रीति, क्या लॉ है परमात्मा ने सिखाया हुआ है जिससे कि सारे भंडारे भरपूर रहें, उसके लिए आप ब्रह्मा कुमारी का सेवन डेज का कोर्स करिए। इसके साथ ओम शांति।